ओके चलिए okay okay friends good morning I am DHARMENDRA SIR. Today discuss MENSURATION. तो MENSURATION में हम लोग इसके पहले क्या MENSURATION के सारे फार्मूला मैंने आपको बता दिया था कि MENSURATION में क्या-क्या मुझे पढ़ना है, वो सारा फार्मूला आपको बता दिया था। हमने उससे related question number four, question number one, two, three, four भी, फोर तक क्वेश्चन भी सॉल्व कर लिए हैं। आइए क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर वन इससे रिलेटेड हम बाकी और सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो हम क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं कि solution, solution, solution. Okay, question number one का सोल्यूशन है। ये बोला है कि means dimension of the cuboid are 44 centimetre, 21 centimetre, 12 centimetre. It is melt and a cone of height 24 centimetre is made, find the radius of its base. Okay, तो इस जो डायमेंशन क्यूबॉइड, जो क्यूबॉइड का वॉल्यूम होगा उतने ही वॉल्यूम का क्या बनेगा, कोन। ओके, तो हम लिख सकते हैं कि volume of cuboid, volume of cuboid equal to volume of cone. Okay, तो volume of cuboid equal to volume of cone, क्योंकि क्यूबॉइड को मेल्ट, मेल्ट करके ही हम क्या बना रहे हैं, कोन बना रहे हैं। ओके, तो वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या हो जाएगा, क्या होता है, L B H, L into B into H equal to, equal to volume of cone क्या होता है, one upon three pi R square H. Okay, तो एल बी एच हमें पता है, हाँ डायमेंशन पता है हमें, डायमेंशन पता है ना एल बी एच, तो एल बी एच लिख लीजिए। तो this imply 44 into 21 into 12 equal to one upon three into twenty two upon seven. Pi का वैल्यू हमने लिख लिया twenty two upon seven into R. R कितना दिया है इसका, आर तो फाइंड करना है, हाइट दिया है तो यहां लिख लीजिए R square into height 24। Okay, तो this imply, this imply 44 into 21 into 12 equal to, यहां से हम क्या कर सकते हैं, इसको कैंसिल कर दिए तो 8 हो गया, तो कितना है twenty, twenty two into twenty two upon R, twenty two upon seven into R square into eight. तो दिस इंप्लाई, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए, 44 into 21 into 12 into seven equal to twenty two into eight into R square into eight. तो therefore, therefore R square equal to 44 into 21 into 12 into seven upon twenty two into eight. Okay, तो यहां से कैंसिल हो गया 2, और मैंने यहां से इसको कैंसिल कर दिया 4, और इसको यहां से कैंसिल कर दिया तो कितना आ गया 3। तो therefore r square equal to 21 into 3, 3 seven जा 21। तो therefore r square equal to 21 का स्क्वायर, तो therefore r equal to root under 21 का स्क्वायर इक्वल टू 21। तो हमारा क्या आ गया, क्या फाइंड करना था कि find the radius of its base. तो क्या आया, radius of base, radius of the cone, therefore radius, radius of the cone equal to 21 centimetre. तो इस तरह से हमने क्या किया, आपको क्वेश्चन नंबर 1 एक्सप्लेन कर दिया। Radius of the base, radius of the base equal to कितना आ गया, radius of the cone equal to 21 centimetre. Okay, अब हम लोग करते हैं, तो फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। आइए अब हम लोग क्या ट्राई करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। ओके, तो मैंने पहले किस क्वेश्चन को रफ करता हूं, उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेकेंड सॉल्व करेंगे। ओके, तो आइए क्वेश्चन नंबर सेकेंड सॉल्व करते हैं। तो question number second, solution, solution question number second का। ओके, तो इस क्वेश्चन में क्या दिया है, इसके अकॉर्डिंग हम इंफॉर्मेशन नोट कर लेंगे। तो a cylinder and a cone have same base, equal base. Okay, the height of the cylinder is 3 centimeter, height of cylinder is 3 centimeter and the area, हाँ sorry, the air and the area of the base कितना दिया, 100 centimeter square. Okay, the cone is placed upon the cylinder, cylinder के ऊपर कोन हमने रख दिया है, ठीक है। तो volume of the solid figure means दोनों का कितना दिया है, volume of solid figure, volume of the solid figure so form is 500 centimetre cube, right. तो बोला कि find the height of the figure, mean total height of figure निकालना। ओके, तो पहले हम क्या बनाते हैं, एक फिगर बना लीजिए। जैसे मैंने एक फिगर आपको बनाकर दिखा रहा हूं, ये देखिए फिगर हो गया, ये आपका कोन हो गया, नहीं सॉरी सिलेंडर, सिलेंडर के ऊपर हमने एक कोन बना देता हूं, देखिए। ओके, ये सिलेंडर, दोनों का बेस सेम है, सिलेंडर और कोन का बेस सेम है, राइट। तो ये हमने ये हाइट हो जाएगा, हाइट ऑफ द क्या, height of the solid figure. Okay, तो find the total height, total height means cylinder की height, this is the cylinder और ये दिस इज द कोन। तो ये टोटल हाइट हमें निकालना है। तो ये तो हाइट आपको गिवन है, this height is a given, कितना दिया है, 3 centimetre. Okay, 3 centimetre, good. And total height हमने अगर एज्यूम कर लेते हैं, दिस हाइट क्या हो जाएगा, तो अगर इस हाइट को हम एज्यूम कर लेते हैं यहां से दिस हाइट एच, This height कितना हो गया, एच एज्यूम कर लेता हूं, एच मीटर। ओके, चलिए ठीक है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि area of the base, इस, इस एरिया दिया है तो हम बेस का एरिया दिया है तो क्या हम रेडियस निकाल सकते हैं, बेस का रेडियस निकाल सकते हैं। तो चलिए क्या क्या दिया है, पहले गिवन इंफॉर्मेशन हम लिख लेते हैं कि height of, height of the cylinder, height of the cylinder equal to what, 3 centimetre. Okay, and area of the base, area of the base equal to what, 100 centimetre square. And फिर क्या दिया है, volume of the solid figure, लिख लीजिए volume of the solid figure कितना, 500 सेंटीमीटर क्यूब। गुड, चलिए हम लोग ये सारी इंफॉर्मेशन लिख लिए। तो हम क्या निकाल सकते हैं, पहले हम निकाले बेस का क्या, ये बेस है, बेस किस शेप का है, सर्कुलर शेप का है। तो बेस सर्कुलर शेप का है तो हम सर्कल के एरिया जानते हैं क्या होता है, सर्कल के एरिया पाई आर स्क्वायर। तो वी नो दैट, यहां लिखते हैं we know that, we know that area of क्या होता है, pi area of circle, area of circle equal to क्या, पाई आर स्क्वायर। तो दिस इंप्लाई, ये सर्कुलर शेप है तो इसका कितना दिया area, 100 centimetre square equal to pi R square. तो हम क्या निकाल सकते हैं, देयरफॉर आर, आर स्क्वायर के ही टर्म में निकालते हैं, 100 अपॉन व्हाट पाई, ये हम आर स्क्वायर के ही टर्म में निकाल, क्योंकि हमें आर स्क्वायर की ही जरूरत पड़ेगा, आर स्क्वायर के वैल्यू डायरेक्ट हम यहाँ पुट कर देंगे। ओके, तो अब निकालते हैं वॉल्यूम ऑफ द क्या, volume of the solid figure, volume of the solid figure, solid figure means volume, volume of cylinder plus volume of cone. Okay, volume of cylinder plus volume of cone तो इक्वल टू वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या है, pi R square H plus volume of cone one upon three pi R square H. Okay, तो यहां से क्या कॉमन ले लेते हैं, पाई आर स्क्वायर कॉमन ले लेंगे तो आपके पास बचेगा H plus one upon three H. Okay, तो इसको ये, हमारा ये एच जो है सिलेंडर का एच है, तो इसको हम एच डैश लिख देते हैं, क्योंकि एच डैश हाइट हमें दिया हुआ है, सिलेंडर के हाइट क्या दिया है, एच दिया है, कितना है 3 सेंटीमीटर, इसलिए इसे एच डैश लिख लिया। और दिस एच जो है हाइट ऑफ क्या व्हाट कोन। ओके, तो हम अब पाई का वैल्यू क्या है, पाई का value R square, R square equal to क्या है 100 अपॉन पाई, तो यहां पुट कर दीजिए pi square into R square means 100 upon pi, यहां पर एच डैश 3 plus one upon three H. और वॉल्यूम ऑफ सॉलिड फिगर कितना दिया है, volume of solid figure is 500, तो यहां लिख लीजिए 500। ओके, तो यहां से पाई से, सॉरी ये पाई है, तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, तो दिस इंप्लाई 500 इक्वल टू 100, यहां होगा 9, कितना 9 प्लस से एच अपॉन 3, और यहां से ड-, 0 से 0 कैंसिल हो गया, तो यहां होगा 5 into 3 equal to 9 plus H, तो देयरफॉर यहां से लिख सकते हैं this imply 15 equal to 9 plus H, तो therefore h equal to 15 minus 9 equal to 6, तो therefore h equal to 6 centimetre. तो हाइट ऑफ हमें क्या फाइंड करना था, find the height of the, find the total height. Okay, तो हमारे पास हाइट ऑफ द कोन पता चल गया कितना आ गया 6 सेंटीमीटर, और सिलेंडर के हाइट कितना दिया है 3 सेंटीमीटर, टोटल कितना हाइट हो जाएगा 9 सेंटीमीटर। ओके, तो मैं थोड़ा इधर लिख देता हूं, क्या क्या लिख देता हूं, height of, height of cone equal to 6 centimetre और height of cylinder, cylinder equal to कितना दिया है 3 सेंटीमीटर। तो हम लिख लेते हैं total height of the figure, therefore total height of the solid figure equal to what, 6 plus 3 equal to 9 centimetre. तो ये आपका आंसर आ गया, total height of the figure is 9 centimetre. Okay, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सॉल्व अच्छे से सॉल्व करिए, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये क्वेश्चन अच्छा है, आप अच्छे तरीका से सॉल्व करिएगा। और ये जो क्वेश्चन है समझ के, क्वेश्चन नंबर 2 जो है समझ के सॉल्व करिएगा, कहीं भी कुछ सम-, आपको समझ में नहीं आया होगा तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। तो आइए इस क्वेश्चन को मैं रफ करता हूं एंड क्वेश्चन नंबर 3 एक्सप्लेन करता हूं। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 3 तो यहां पर सॉल्व कर देता हूं, इधर ही सॉल्व हो जाएगा। तो solution क्वेश्चन नंबर थर्ड का सोल्यूशन हम लिख लेते हैं। बोला है कि find the surface area of sphere, radius कितना ऑफ स्फीयर के रेडियस कितना दिया 7 सेंटीमीटर। ओके, तो radius, radius of, radius of sphere equal to 7 centimetre. तो हम जानते हैं, क्या जानते हैं कि surface area, surface area of, surface area of sphere equal to क्या होता है 4 pi r square. Okay, 4 pi r square. अब वैल्यू पुट कर दीजिए यहां पे, तो 4 into twenty two upon seven into R, तो 7 का स्क्वायर, तो 4 into twenty two upon seven, seven into seven, seven से सेवन कैंसिल हो गया, तो इधर eighty eight into seven equal to कितना हो जाएगा, कितना 56 कैरी 5 और 56 और 5 कितना हो जाएगा, 56 एंड 5 कितना हो जाएगा 62 सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, क्या हुआ, तो सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर रुको, हाँ, ओके, तो यहां पर देखिए हम लोग मल-, मल्टीप्लीकेशन कर, कर रहे थे, तो यहां पर 6 में 8 में 7 का मल्टीप्लाई किया तो कितना आया 56, कैरी कितना आया 5, एंड फिर हमने क्या 8 में 7 का मल्टीप्लाई किया तो वहां 56 और 5 61 हो गया, तो कितना आया हमारे पास 616। ओके, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये आपका आ गया, क्या बोलते हैं, surface area of the sphere कितना है 616 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो चलिए आज मैं वीडियो कहीं पर कंप्लीट करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में इससे रिलेटेड बाकी क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Okay, bye, thank you.